सो, आज अपन इस लेक्चर में बात करने वाले हैं fixed action pattern क्या होता है, fap के बारे में बात करेंगे। ethology का क्या है, ये एक चैप्टर है, अच्छा चैप्टर है, इसको आप अच्छे से देखिए, आपको ये वीडियो देखने के बाद कहीं और भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं रहेगी। तो चलिए बात कर लेते हैं fixed action pattern आखिरकार होता क्या है। तो देखिए फिक्स एक्शन जो पैटर्न होता है ना, ये इनेट या अपन बोल सकते हैं इनबॉर्न होता है, मतलब ये सहज या जन्मजात होता है, मतलब नाम से ही पता चल रहा है फिक्स्ड है, तो ये क्या होगा, जन्मजात होगा, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या हो सकता है, इस तरह का व्यवहार ट्रांसफर हो सकता है। दूसरा पॉइंट की बात करें तो आ जाता है स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, मतलब जाति विशेष होता है, ये एक ही जाति की एक सेम जो स्पीसीज होगी उनके अंदर आपको ये देखने को मिल जाएगा। साथ में ये फिक्स्ड होता है एंड स्टीरियोटाइप होता है। अब देखिए स्टीरियोटाइप का मतलब क्या हो गया, स्टीरियोटाइप का मतलब हो गया कि किसी भी कोई भी विशिष्ट क्रम है, कोई भी सीक्वेंस है, उसको बार बार क्या करना, रिपीट करना क्या कहलाता है, स्टीरियोटाइप कहलाता है, स्टीरियोटाइप बिहेवियर कहलाता है। तो देखिए ये क्या होता है, इनेट होता है, स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, साथ में फिक्स्ड होता है एंड स्टीरियोटाइप होता है। क्या, कौन, fixed action pattern. तो very very important top points है ये कि fixed action pattern क्या होता है, इनेट होता है, स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, फिक्स्ड एंड स्टीरियोटाइप होता है। अब इसकी थोड़ी सी अपन डेफिनेशन देख लेते हैं कि आखिरकार fixed action pattern क्या होता है। तो देखिए fixed action pattern क्या है, जन्मजात व्यवहार है जो किसी भी स्पीसीज, कोई भी स्पीसीज स्पेसिफिक होगा उसमें फिक्स्ड एंड स्टीरियोटाइप संबंधित क्रियाएं होगी, जिससे जो एनिमल्स होगा वो अपने जीवन काल के अंदर, जिसको क्या करेगा, जो एनिमल होगा वो अपने जीवन काल की किसी न किसी अवस्था में क्या करता है, प्रदर्शित करता है। मतलब fixed action pattern होता है, ये एक तरह का क्या होता है, कोई भी जो एनिमल होगा मतलब उसमें क्या होगा, ये जन्मजात होगा, साथ में स्पीसीज स्पेसिफिक होगा, फिक्स्ड होगा, साथ में स्टीरियोटाइप होगा। इस तरह की जो भी क्रिया होगी उसको जो भी एनिमल होगा वो क्या करेगा, अपने जीवन काल की किसी न किसी अवस्था के अंदर क्या करता है, शो करेगा, किसी न किसी स्टेज के अंदर इसको प्रदर्शित करेगा। अब देखिए जब एनिमल होगा ना वो इस पूरी की पूरी जो fixed action pattern की क्रिया को क्या कर लेता है, कंप्लीट कर लेता है ना, तो उसको ऐसा लगता है कि वो किसी तनाव से क्या हो चुका है, मुक्त हो चुका है, मतलब किसी स्ट्रेस से क्या हो चुका है, वो फ्री हो जाता है। तो fixed action pattern को यदि कोई एनिमल्स होगा वो उसको बार बार रिपीट करेगा, शो कर देगा, उसको कंप्लीट कर लेगा, तो वो क्या करेगा, एक तरह से उसको खुद को क्या करेगा, स्ट्रेस फ्री महसूस करेगा। अब इसका एग्जाम्पल अपन समझते हैं। जैसे देखिए प्रजनन काल में मोर का नाचना, जब रिप्रोडक्टिव जो फेज होती है ना उसके अंदर मोर को आपने डांसिंग करते हुए देखा होता है, तो वो डांस करता है ना तो वो क्या कर देता है, एक तरह का fixed action pattern क्या करता है, शो करता है। तो आपने देखा होगा चाहे जितने भी मोर हो वो सबके सब क्या करते हैं, प्रजनन काल के अंदर आपको नाचते हुए देखने को मिल सकते हैं। साथ में दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो छोटे बच्चों का हंसना एवं रोना, तो छोटे बच्चे होते हैं आपने देखा होगा, न तो कोई उनको हंसना सिखाता है न ही उनको क्या होता है, कोई रोना सिखाता है। तो वो क्या करते हैं, छोटे बच्चे हंसेंगे रोएंगे, हंसना रोना दोनों क्या है, ये उनको स्ट्रेस से क्या करता है, फ्री करता है। तो देखिए ये इनेट भी है, जन्मजात भी है, ये क्या है, स्पीसीज स्पेसिफिक भी है, ह्यूमन स्पीसीज के अंदर आ गया, साथ में फिक्स्ड है, हर बच्चा छोटा होगा वो रोएगा भी और साथ में क्या करेगा, हंसेगा भी। और क्या है, स्टीरियोटाइप है, मतलब बार बार क्या होती है ये चीज, ये जो प्रोसेस है इसको क्या किया जाता है, रिपीट किया जाता है। अगले पॉइंट की बात करें तो कीटों का हंस मतलब सॉरी कीटों का सोशल ऑर्गेनाइजेशन में रहना, मतलब जो भी कीट्स होती हैं उनका क्या रहना, सोशल ऑर्गेनाइजेशन में एक साथ साथ में रहना। साथ में मकड़ी का बिना लर्निंग के क्या बनाना, अपना जाल बनाना, अपना नेट बनाना। मकड़ी होती है उसको किसी ने भी क्या है, जाल बनाना नहीं सिखाया जाता। आप किसी भी मकड़ी का यदि छोटा बच्चा होगा उसको आप साइड में रख दीजिए, मतलब एक दूसरी जगह उनको अपने माता पिता से दूर रखिए, फिर भी क्या होता है वो अपना नेट बनाना सीख जाएगा। मतलब क्या है, मकड़ी को लर्निंग नहीं दी फिर भी उसने क्या कर दिया, नेट बना दिया। तो ये क्या है, एक तरह का fixed action pattern है। तो देखिए इसके अलावा यदि अपन एग्जाम्पल की बात करें तो डिटेल के अंदर दो वैज्ञानिक थे, लोरेंस एंड टिनबर्जन, इन दोनों ने इस पूरी की पूरी प्रोसेस को, fixed action pattern को अच्छे से एग्जाम्पल द्वारा समझाया। तो चलिए उन एग्जाम्पल को अपन बात करते हैं। देखिए यदि कोई भी एक गिलहरी होगी, उसको यदि उसकी शिशु अवस्था के अंदर ही क्या कर दिया जाए, माता पिता से क्या कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए, मतलब पूरे फैमिली मेंबर है उनसे के पूरी स्पीसीज से क्या कर दिया जाए, उस गिलहरी को अलग कर दिया जाए और उसको एक जो सीमेंट वाली जमीन है उसके ऊपर यदि अपन उसको रख देंगे, उसको वहीं रहने दिया जाए, तो वो जैसे ही वयस्क हो जाएगी, अडल्ट हो जाएगी, तो जब उसको अपन नट्स देंगे ना खाने के लिए, तो वो नट्स को क्या करेगी, कुछ नट्स को तो वो खा लेगी और बचे हुए नट्स को क्या करती है, वो जमीन के अंदर छुपाने की कोशिश करेगी। अब जमीन तो सीमेंटेड है, लेकिन वो क्या करेगी, ऐसा ही fixed action pattern करेगी, वो ऐसे ही क्या करेगी, जमीन को थोड़ा सा मिट्टी की तरह हटाएगी एंड उनको रख देगी और वापस मिट्टी को क्या कर देगी, पैक कर देगी। तो ये क्या है, एक तरह का fixed action pattern, मतलब जब उसको सीमेंट वाली जगह पे भी रख दिया जाए तो वो इस चीज को क्या कर रही है, क्योंकि वो क्या हो जाएगी, इस प्रोसेस को करने के बाद तनाव मुक्त हो जाएगी, स्ट्रेस फ्री हो जाएगी, इसलिए वो ये प्रोसेस करती है। दूसरे एग्जाम्पल की अपन बात करें तो ग्रे लेग गोस क्या की जो फीमेल्स होती है वो क्या करती हैं, अपने अंडे को क्या है, एक fixed action pattern में क्या करती है, अंडा होता है उसको गर्दन के ऊपर क्या करती है, राउंड राउंड घुमाती है और घुमा के क्या करती है, वो गड्ढे के अंदर क्या करती है, उसको डालने की कोशिश करती है। यदि उनके अंडों को अपन छुपा देंगे फिर भी क्या करेंगे, चाहे उनके पास अंडे नहीं हो फिर भी वो ये प्रोसेस क्या करती है, बार बार रिपीट करती है। इसी को क्या बोलते हैं, fixed action pattern. मतलब वो एक चीज को क्या करेगी, ये चीज उनके अंदर फिक्स रहेगी कि ये प्रोसेस करनी है, आप उनको उस चीज से वंचित भी कर दोगे ना तो भी क्या करेंगे, उस चीज को वो शो करेगी। क्यों? क्योंकि वो क्या होना चाहती है, तनाव मुक्त रहना चाहती है। तो ये था fixed action pattern. इसके एग्जाम्पल और भी बहुत सारे, ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम थे, एग्जाम्पल्स थे, इनको मैंने आपको बता दिया। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और इसके जो नोट्स है ना वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट लेक्चर में अपन फिर मिलते हैं। Thank you.